हेलो फ्रेंड्स, आज आपको एक और नई डिश बना के दिखाने जा रही हूँ। तो आप देख रहे होंगे कि ये कुछ सामान है, मैंने क्या इकट्ठा किया हुआ है। तो यहाँ पे है आटा, जो नॉर्मली हम चपाती के लिए यूज़ करते हैं, और ये है गुड़, और इस गुड़ को मैंने तोड़ के, ये बहुत बड़ा वाला था, आधा तोड़ा मैंने, तो इसको तोड़ के मैंने पानी में डाल के इस गुड़ को ऐसे मैंने सिरप जैसा बना लिया है। तो आटे को इस गुड़ में पानी में डाल के मैंने ये मिक्सचर तैयार किया है। और ये मिक्सचर ऐसे है जैसे हम लोग पकोड़े बनाते हैं ना, तो पकोड़े का थोड़ा सा मिक्सचर होता है, तो उस टाइप का मिक्सचर बनाया है। और मैंने यहाँ पे रखी है अपनी कढ़ाई, जिसमें मैं ये तलने जा रही हूँ पकोड़े जैसा, लेकिन ये मीठा है। तो हम लोग यहाँ पे ये लेंगे, ऐसे थोड़ा सा लिया और इसको यहाँ हमने डाल दिया। तो ये गोल गोल ऐसे किसी भी शेप में आ जाए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये हम इसको हल्के सेक पे ऐसे लाल कर लेंगे थोड़ा सा, जैसे पकोड़े जैसा बन जाए, लेकिन ये पकोड़े की तरह क्रंची नहीं होता है, ये सॉफ्ट होता है अंदर से। तो ऑयल को ऐसे निकाल के, so now you can see they are coming up really nice and golden. And uh, so I will explain the recipe again. I took some jaggery and mixed it with the water, warmed it up a little bit, and when it became the syrup, syrup was like this. And then to the syrup I added some flour, just the plain flour or wheat flour, which you make for the chapatis, and I made this mixture. And then with the spoon, put it in deep frying oil, and this is how after frying they are coming up nice and golden. So these are the finished product, and we call them gulgule. Let me know, what do you call them?
तो जी फ्राई करने के बाद ये ऐसे पकोड़े जैसे बाहर आ गए हैं, लेकिन फ़र्क सिर्फ ये है कि बेसन की बजाय ये आटा और गुड़ के मिक्सचर से बने हैं और हम इन्हें Gulgule कह के बुलाते हैं। आप इनको क्या कहते हैं? और मुझे यकीन है कि आप सब भी ये ज़रूर अपने घर में बरसात में तकरीबन लोग बनाते हैं या सर्दियों में, तो आप बताएँ कि आप इन्हें बनाते हैं और आप खाते हैं या नहीं। और एक और इंग्रेडिएंट इसमें आप डाल सकते हैं, वो है सौंफ। तो बाकी के मिक्सचर में, क्योंकि कई बार घर में सब लोग सौंफ वाला लाइक नहीं करते, लेकिन अभी मैं ये सौंफ है मेरे पास, इसको इस मिक्सचर में मैं डाल लूँगी तो सौंफ के साथ भी उसका टेस्ट अच्छा आता है। तो आप सौंफ भी अगर चाहें तो मिक्सचर में डाल सकते हैं। Thank you so much. Let me know if you liked it. They really taste nice and you can have them with a cup of tea. Okay, thanks for watching.